हे गाइस, कैसे आप लोग? मैं हूं शुभम और आप देख रहे हैं Fantasy Xpress का यूट्यूब चैनल। इस वीडियो में हम बात करेंगे Manchester Originals और Welsh Fire के बीच में होने वाले अगले The Hundred match की। ये मैच जो है ये नेक्स्ट मैच है द मेंस का हंड्रेड का, और ये दोनों टीमें जो हैं ये बहुत ज़्यादा वीक टीमें हैं। मैं आपको बता दूँ, पॉइंट्स टेबल पर अगर आप नज़र डालेंगे तो ये दो सिर्फ एकमात्र ऐसी टीमें हैं जिन्होंने अभी तक तीन तीन मैचेस खेल लिए और एक भी मैच इन्होंने विन नहीं करा है। तो सबसे ख़राब परफॉर्मेंस करने वाली पॉइंट्स की आप कह सकते हैं सबसे लास्ट की टीमें आपस में भिड़ने वाली हैं। और इसकी क्या टीम होगी वो मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अभी। आ, जिन लोगों ने देखी अभी Fan2Play पे साइन अप नहीं करा उनके लिए आपको बता दूं कि वो The Hundred tournament में काफ़ी कुछ मिस कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे आपको बहुत बड़े बड़े प्राइजेस मिल रहे हैं। अगर आप टूर्नामेंट लीडर बोर्ड वगैरह खेलते हैं तो आपको देखिए नंबर वन पे अपाचे बाइक मिल रही है, होंडा डियो स्कूटर है, इसके अलावा one plus Nord C E two का फ़ोन है, और भी काफ़ी ज़्यादा प्राइजेस हैं अगर आप लीडर बोर्ड के कॉन्टेस्ट खेलते हैं। जैसे The Hundred men's का ये मैच ओपन करूँ, सबसे ऊपर आपको लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट दिखेगा। पंद्रह टीमों से मैक्सिमम ज्वाइन कर सकते हैं। जो भी टीम आपकी मैक्सिमम फैंटेसी पॉइंट गेन करेगी वो लीडर बोर्ड रैंकिंग के लिए जाएगी। तो लगातार मैचेस खेलिए, पंद्रह पंद्रह टीमों के साथ खेलिए अगर आप अच्छा बड़ा प्राइज विन करना चाहते हैं लीडर बोर्ड कॉन्टेस्ट में। सो गाइज अब बात करते हैं स्टैट्स की, फिर जल्दी से टीम बनाएंगे। सो गाइज ये सोलहवां मुकाबला है मेंस हंड्रेड का और जो कि खेला जाएगा एमिरेट्स ओल्ड ट्रैफोर्ड मैनचेस्टर में। डेट और टाइम की बात करें तो सिक्सटीन ऑफ अगस्त को ये match eleven P M Indian time के हिसाब से खेला जाएगा। पिच के बारे में अभी मैं आपको बता दूंगा, कुछ मैचेस इस साल यहाँ पे हुए हैं, क्या कंडीशन है, कितने रन्स बन रहे हैं, स्पिन पेस का क्या रेशियो है, हर चीज़ पता चलेगी। सबसे पहले फैंटेसी टिप्स देख लो। अभी तक प्लेयर्स ने जो खेला उसमें इनका क्या परफॉर्मेंस है। जैसे कि वेन मैटसन ने अभी तक सत्ताईस फैंटेसी पॉइंट पर मैच की परफॉर्मेंस दी है पिछले तीन मैचेस में। टी स्टब्स ने बाईस fantasy points per match, Ben Duckett ने थर्टी फाइव, मिलर ने थर्टी वन। ऑलराउंडर्स में रसल ने थर्टी सेवन, पी वॉल्टर ने थर्टी टू, रियान हिगिंस ने फोर्टी सेवन, जे कॉब ने ट्वेंटी सेवन। बॉलर्स में डेविड पेन ने पैंतीस फैंटेसी पॉइंट पर मैच दिए हैं, क्लासी ने ट्वेंटी फोर, परकिंसन ने थर्टी वन, जम्पा ने ट्वेंटी नाइन दिए हैं। विकेट कीपर्स में बटलर ने fifty two fantasy point per match दिए और बेंटन ने थर्टी दिए। टोटल मैचेस की बात करें इस वेन्यू पे तो आठ मुकाबले टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में खेले गए, दो बैटिंग फर्स्ट, छः बैटिंग सेकंड ने जीते। एवरेज बैट का फर्स्ट स्कोर वन सिक्सटी फोर है और पाकिस्तान का वन नाइन्टी फोर हाईएस्ट टोटल यहाँ पे रजिस्टर्ड है। यहाँ पे आप देख सकते हैं मैक्सिमम टाइम स्कोरिंग वन नाइन्टी के अब चली जाती है। और डोमेस्टिक लेवल पे देखें तो फिफ्टी सिक्स में से थर्टी मैचेस बैटिंग फर्स्ट ने जीते, ट्वेंटी थ्री बैटिंग सेकंड, one sixty four का एवरेज स्कोर है बैट फर्स्ट का। लैंकशायर का टू थर्टी वन हाईएस्ट टोटल यहाँ पे रजिस्टर्ड है। और यहाँ अगर आप देखें तो मैक्सिमम स्कोरिंग जो है वन फिफ्टी से वन सिक्सटी नाइन के बीच में हुए, उन्नीस बार ऐसा हुआ है। आखिरी मैचेस जो इस वेन्यू पे खेले गए, सबसे लेटेस्ट मैचेस तो अभी अगस्त के ही हैं जो आपने The Hundred के मैचेस देखे, जैसे मैनचेस्टर ओरिजिनल और ट्रेंट रॉकेट्स का एक मैच हुआ था, हाई स्कोरिंग मैच था, वन एट्टी नाइन मैनचेस्टर ओरिजिनल्स ने बनाया सौ बॉलों पे और ट्रेंट रॉकेट्स ने वन नाइन्टी थ्री बनाया और ट्रेंट रॉकेट्स आठ विकेट्स उस मैच को जीत गई। ओरिजिनल्स को बहुत बुरी तरीके से हराया, हालांकि ओरिजिनल्स ने रन्स बनाए थे।
इसके बाद देखिए स्पिन को पाँच विकेटें मिली और पेस को कोई विकेट नहीं मिली। इसके पहले पाँच अगस्त को भी यहाँ पे मैच हुआ, मैनचेस्टर ओरिजिनल्स ने फर्स्ट बैटिंग करके 161 बनाया, उसको चेस कर दिया सुपर चार्जर्स ने। स्पिन को तीन विकेटें, पेस को पाँच विकेटें मिली थी। इसके पहले आठ जुलाई 2022 में भी एक मैच हुआ है जो The Hundred टूर्नामेंट से अलग टूर्नामेंट था, उसमें हुआ है एसेक्स और लैंकशायर का ब्लास्ट के जो मैचेस होते हैं, four wicket spinners, three wicket pacers. तो यहाँ पे भी देखिए स्पिन ने थोड़ा अच्छा किया है। तो ये ऐसा वेन्यू है, यहाँ पे स्पिन भी कभी अच्छा करती है, कभी पेस भी अच्छा करती है। सो चीज़ें जो है बदलती रहती हैं, हमेशा ऐसा नहीं कि पेसर्स को ही मदद मिलेगी, स्पिनर्स भी यहाँ पे कमाल करते हैं। तो स्पिनर्स पे खास नज़र रखिएगा। अब बात करते हैं हेड टू हेड स्टैट्स की। आपस में इन टीमों ने एक ही मैच खेला है, जिसमें आप देख सकते हैं ओरिजिनल्स विनर रही है। ये जो मैच है ये लास्ट खेला गया था 2021 में, जिसमें Welsh Fire ने 150 बनाया था और ओरिजिनल्स ने उसको चेस डाउन कर लिया था। रिसेंट फॉर्म देखें तो आखिरी पाँच के पाँच मैच Manchester Originals हार के आ रही है, Welsh Fire आखिरी पाँच में से एक मैच जीत के आ रही है और जो एक मैच जीता है Welsh Fire ने वो 2021 में जीता था। ये देख सकते हैं इनका पूरा चार्ट ओपन हो गया। ओरिजिनल्स ने आखिरी कौन से मैचेस खेले, जीते हारे वो लिखा हुआ है, और Welsh Fire ने आखिरी कौन से मैचेस खेले, जीते हारे सब कुछ लिखा हुआ है। प्लेयर बैटल में कुछ ही प्लेयर बैटल आपको देखने को मिलेंगे, जैसे प्रोटोरियस बटलर का एक बार विकेट ले चुके हैं, जंपा भी ले चुके हैं, यहाँ पे डेविड पेन तो सॉल्ट का तीन बार विकेट ले चुके हैं। फिर आप नीचे जाएंगे तो रसल के सामने कोई ज़्यादा अपोजिशन बॉलर खेला नहीं, यानी अपोजिशन बॉलर के सामने रसल ने उतना नहीं खेला। यहाँ पे एवांस का देख सकते हैं, एवांस ने पेन की ठीक ठाक पिटाई कर रखी है। आ, बॉल जेक बॉल को एक बार विकेट दिया है। देखिए जेक बॉल यहाँ पे आ, फिल सॉल्ट की भी एक बार विकेट निकाल चुके हैं। जेक बॉल के काफ़ी प्लेयर बैटल मिल रहे हैं यहाँ पे। अब बात करते हैं Welsh Fire के बैटर्स की, तो क्लार्क का दो बार हार्टली ने विकेट निकाला हुआ है, क्लासिन और हार्टली बेंटन का भी एक एक बार विकेट ले जा चुके हैं। फ्रेड क्लासिन की बहुत पिटाई भी करी है टॉम बेंटन ने, सैंतीस इनकी सैंतीस बॉलों पे सिक्सटी फोर रन बनाए। फिर बेन डकेट का देखें तो टॉम हार्टली इनका तीन बार विकेट ले चुके हैं, पार्किंसन एक बार, एबॉट एक बार। नीचे मिलर का देखें तो रसल की काफ़ी पिटाई करी, सत्रह गेंदों में अट्ठाईस रन। ये कुछ है प्लेयर बैटल थे। अब प्लेइंग इलेवन की बात करें तो बटलर ओपन करेंगे फिल सॉल्ट के साथ। बटलर का देखिए इन टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बत्तीस का एवरेज होता है, डोमेस्टिक में तीस का होता है। तो ये ऐसे प्लेयर हैं मोस्ट ऑफ द मैच में थर्टी के आसपास स्कोर करते हैं और अगर आप इनका एवरेज निकालें तो वो भी थर्टी के आसपास निकलेगा। अच्छे प्लेयर हैं, आपको टीम में लेना चाहिए। पिछले मैच में विकेट कीपरिंग जो है वो फिल सॉल्ट ने करी थी और ओपन भी किया था और इवन सेवेंटी रन का अच्छा खासा नॉक खेला था। ये भी काफ़ी टैलेंटेड प्लेयर है, बट इनका इंटरनेशनल लेवल पर एवरेज सत्रह का होता है, टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में अच्छा करते हैं, चौबीस का पच्चीस का एवरेज होता है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है, इनको भी लेकर चलिएगा। फिर इसके बाद नंबर तीन पे आएंगे आंद्रे रसल। रसल नंबर तीन नंबर चार पे कहीं भी खेल सकते हैं, कोई फिक्स इनका बैटिंग पोजीशन नहीं होता है। देख सकते हैं रिसेंटली कोई बड़े नॉक्स इन्होंने नहीं लगाए, बट इनका एडवांटेज है कि ये बॉलिंग भी करते हैं, दस से पंद्रह कभी बीस बॉल भी कर जाते हैं। अभी कंप्लीट बॉलिंग तो नहीं कर रहे, कभी कभी कम भी कर रहे हैं, बट नंबर तीन बैटिंग पोजीशन है और फॉर्मेट जो है वो बहुत ज़्यादा फास्ट है, सो ये इंपॉर्टेंट है। इवन कप्तानी वाइस कप्तानी दी जा सकती है। इसके बाद ट्रिस्टन स्टब्स आते हैं, पिछले मैच में चार पे बैटिंग करने को मिला, बहुत अच्छा प्लेयर है ये और आपको पता ही है अगर इसको चार या पाँच पे बैटिंग करने को मिले तो ये अच्छा ही स्कोर करेगा। रिसेंट टाइम में स्कोरिंग इसकी अच्छी रही है, आप इस पर भरोसा कर सकते हैं।
फिर आते हैं यहाँ पे लॉरी एवांस, तैंतीस के एवरेज से खेलते हैं। यहाँ पे देखिए स्टब्स का भी एवरेज बहुत अच्छा है, नौ मैच में इंटरनेशनल लेवल पे थर्टी नाइन का एवरेज है, डोमेस्टिक में भी सत्ताईस में चौंतीस का एवरेज है। लॉरी एवांस का देखेंगे तो दो सौ नौ मैचेस में तैंतीस का एवरेज है, डोमेस्टिक लेवल पे अच्छा करते हैं, डोमेस्टिक के अच्छे प्लेयर माने जाते हैं। बट यही कि बैटिंग टाइमली आ जाए और अगर आ गई तो फिर पच्चीस तीस तो बड़े आराम से बना सकते हैं, इनका एवरेज ही तैंतीस तैंतीस के आसपास रहता है। और इसके बाद वेन मैटसन है, काफ़ी डाउन बैटिंग करने आ रहे हैं, अगर एज एन ओपनर ट्राई करें तो ही ट्राई कीजिएगा, इतने नीचे तो I don't think ये अच्छा कर पाएंगे। फिर पॉल वॉल्टर हैं, कुछ थोड़ा बहुत स्कोर कर सकते हैं, क्षमता रखते हैं, अगर जल्दी बैटिंग कोलैप्स हो जाए तो आपको बैटिंग में अच्छा बैकअप दे सकते हैं और बॉलिंग थोड़ी सी अभी एवरेज कर रहे हैं। फिर आते हैं सीन अबॉट, इनकी बॉलिंग अभी थोड़ी सी एवरेज चल रही है और बैटिंग आई तो थोड़ा बहुत स्कोर करने की क्षमता ये भी रखते हैं। टॉम हार्टली इसके बाद आते हैं। लास्ट सीजन देखिए अपोजिशन टीम के खिलाफ दो विकेटें निकाली थी टॉम हार्टली ने। रिसेंटली फॉर्म बहुत अच्छा तो नहीं है बट डेथ ओवर्स के आसपास इससे काफ़ी बॉलिंग ली जा रही है, सो इंपॉर्टेंट रहेगा। फिर फ्रेड क्लासिन आते हैं, ये भी मेन डेथ बॉलर की तरह ही खेलते हैं, लेफ्ट आर्म फास्ट मीडियम ये बॉलर है। रिसेंटली फॉर्म ठीक ठाक है, टीम में ट्राई कर सकते हैं फर्स्ट बॉलिंग में। परकिंसन कभी कभी ओवर्स कट जा रहे हैं, पंद्रह से बीस बॉल के आसपास आमतौर पर ये करते ही हैं। रिसेंट फॉर्म ठीक ठाक है, लास्ट सीजन अपोजिशन टीम के खिलाफ इनको विकेट नहीं मिली थी बट ओवरऑल काफ़ी अच्छे बॉलर माने जाते हैं इस टीम से। बेंच में इनके पास टॉम लेमन भी है, रिचर्ड ग्लीसन है, स्टैट्स वगैरह आप देख ही सकते हैं, अगर इनमें से कोई प्लेयर खेलता है तो स्टैट बेस पर उसको टीम में ले सकते हैं। काल्विन हैरिसन है, मिशेल स्टैनली है, कॉलिन एकरमैन, ऑली रॉबिन्सन है और डेनियल वॉरेल है। वर्ल्ड का फॉर्म काफ़ी अच्छा है, अगर खेले तो इंपॉर्टेंट रहेंगे। Welsh Fire की बात करें तो टॉम बेंटन ओपन करेंगे जो क्लार्क के साथ, दोनों ही विकेट कीपर बैट बैट्समैन है। लाइनअप के टाइम आप देख सकते हैं जो भी एज अ विकेट कीपर खेले। तेईस का एवरेज है टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में बेंटन का और चौबीस का एवरेज है टी ट्वेंटी डोमेस्टिक में बेंटन का। तो यहाँ पे ओवरऑल चौबीस पच्चीस के आसपास की स्कोरिंग की बहुत कॉमन होती है। जो क्लार्क अट्ठाईस के एवरेज से खेलते हैं बट बहुत अनकंसिस्टेंट प्लेयर है, कभी बहुत ज़्यादा स्कोर करेंगे कभी बहुत लो स्कोर कर देंगे। ओवरऑल दोनों प्लेयर्स में से ज़्यादा इंपॉर्टेंट इस टाइम पे टॉम बेंटन दिख रहा है। बाकी क्लार्क को भी आप ले लीजिए क्योंकि शॉर्ट फॉर्मेट है, टॉप ऑर्डर का प्लेयर मिस करना नहीं चाहिए। सैम हिन पिछले मैच में सिर्फ तेईस रन लगाए, अच्छे प्लेयर हैं ये, नाइन्टी फाइव मैचेस में थर्टी सेवन का एवरेज है बट पिछले छः सात मैचेस में एक ही बड़ा नॉक आया है नाइन्टी नाइन रन का। बाकी आप देखिए सारे स्कोर जो हैं वो थर्टी भी नहीं पहुंच पाए। सो सैम हिंस का थोड़ा सा फॉर्म खराब चल रहा है, प्लेयर बहुत अच्छे हैं, ग्रैंड लीग्स में ट्राई कर सकते हैं। बेन डकेट आपको पता ही है last season one of the highest run getters थे बट इस सीजन उतना बड़ा स्कोर नहीं कर पा रहे। रिसेंटली आपने देखा कि एक ही चालीस रन और एक पच्चीस रन का ठीक ठाक नॉक आया, बाकी दो मैचेस के बहुत ख़राब गए। लास्ट सीजन अपोजिशन टीम के खिलाफ बत्तीस रन का स्कोर किया था। ओवरऑल इस फॉर्मेट के अच्छे प्लेयर हैं, आपको इनको लेना चाहिए। मिलर का तो आपको पता ही है, बहुत अच्छे फॉर्म में है, अपने आप कह सकते हैं कैरियर के बहुत अच्छे फॉर्म में है। और अगर आप इनका कैरियर देखें भी तो बत्तीस और इकतीस के एवरेज इनके होते हैं टी ट्वेंटी इंटरनेशनल और डोमेस्टिक में। सो ओवरऑल भी ये थर्टी के आसपास लगाने वाला प्लेयर तो है, आप इसको फर्स्ट बैटिंग में ज़रूर ट्राई कर सकते हैं। फिर आते हैं जोशुआ कॉब, पच्चीस का एवरेज होता है, बैटिंग बहुत ज़्यादा लेट आ रही है इनकी, सो उतने इंपॉर्टेंट नहीं होंगे और बॉलिंग भी उतनी नहीं कर रहे, कभी थोड़ा बहुत कर लेते हैं। सो ओवरऑल एवरेज पे किए हैं। फिर आते हैं ड्वेन प्रिटोरियस, रिसेंटली अच्छा कर रहे हैं ये, बैटिंग अगर इनकी आती है तो कुछ ना कुछ स्कोर कर रहे थे। अभी साउथ अफ्रीका से आपने देखा था कई मैचेस में बड़ा स्कोर किया और विकटें भी काफ़ी लेके गए थे मेन टीम से साउथ अफ्रीका की, और इवन डेथ ओवर्स में बॉलिंग कर रहे थे। बट इस टीम से डेथ में इनको बॉलिंग कराई नहीं जा रही है, बट अगर इनसे डेथ में बॉलिंग कराई गई तो ज़रूर विकटें लेके जाएंगे और टाइम आने पर रन भी बना सकते हैं। ओवरऑल काफ़ी अच्छे पिक होंगे क्योंकि पंद्रह से बीस बॉल एक्सपेक्टेड रहेंगी और बैटिंग अगर आई तो स्कोर कर सकते हैं। फिर आते हैं एडम जम्पा, रिसेंटली बहुत अच्छे फॉर्म में नहीं है, बासठ इंटरनेशनल मैचेस में इकहत्तर इनकी विकटें हैं और डोमेस्टिक में दो सौ सात में दो सौ चालीस हैं। तकरीबन पर मैच एक विकेट तो ले ही लेते हैं। सो इंपॉर्टेंट है बट बहुत ज़्यादा नहीं। बट देख लीजिएगा कभी कभी हाईली स्पिन को जो हेल्प हेल्प मिलने लगती है इस वेन्यू पे, तब ये बहुत इंपॉर्टेंट होगी, खास करके सेकंड बॉलिंग में। डेविड पेन, डेविड पेन अच्छे फॉर्म में दिख रहे हैं। अगर आप बात करें इनके डोमेस्टिक कैरियर की तो एक सौ चौदह मैचेस में एक सौ अड़तालीस विकेटें हैं। वहीं जेक बॉल की सौ मैचेस में एक सौ एक मैचेस में एक सौ चौंतीस विकेटें हैं। दोनों ही प्लेयर काफ़ी अच्छे हैं, इंपॉर्टेंट हैं और लगभग पंद्रह से बीस बॉल, बल्कि बीस बॉल में इन दोनों से ही एक्सपेक्टेशन रखता हूँ। मेन डेथ बॉलर्स टीम से जेक बॉल होंगे और डेविड पेन सपोर्टिंग रोल में होंगे। ओवरऑल दोनों इंपॉर्टेंट है। लास्ट सीजन दोनों को ही हालांकि विकेट नहीं मिली थी अपोजिशन टीम के खिलाफ। इसके बाद आते हैं जॉर्ज स्क्रिमशॉ, ज़्यादा अनुभव नहीं है, उनतीस मैच में चालीस विकेटें हैं, बट रिसेंट में बहुत अच्छे फॉर्म में है। पिछले पाँच मैचेस में हर बार इनको विकेट मिली है और बीस बॉल लगभग कंफर्म करके जाते हैं। ये काफ़ी डिफरेंशियल पिक आपके लिए हो सकते हैं। बेंच में इनके पास रियांस हिगिंस है, इसके अलावा नूर अहमद है, जेकब बेथेल है, मैट क्रिचली है और ल्यूस डुप्लॉय है। डेथ ओवर्स की बात करें तो MNR की तरफ से क्लासिन हो गए, हार्टली हो गए, रसल हो गए, इनका डेथ में काफ़ी यूज़ होता है। और Welsh Fire की तरफ से जेक बॉल हो गए, स्क्रिमशॉ हो गए, डेविड पेन हो गए, ये लोग डेथ में आमतौर पर ज़्यादा गेंदबाजी करते हैं, तो इन पर ज़्यादा फोकस करिएगा और ये प्लेयर आपके लिए इंपॉर्टेंट भी होंगे। अब बात करते हैं हमारी फैंटेसी टीम की। सो गाइस, इससे पहले आपको मैं ग्यारह प्लेयर की टीम दूँ, आपको बता दूँ यहाँ पे चैलेंज फैंटेसी का ऑप्शन भी देती है फैन टू प्ले, जिसमें आप दो से लेकर चार प्लेयर की टीम बना सकते हैं। सो अभी खेलना शुरू करिए और दो से चार प्लेयर की टीम बनाने में भी आप जो है अपनी स्किल डेवलप कीजिए। जिन लोगों ने अभी तक साइन अप नहीं करा फैन टू प्ले एप्लीकेशन पे रेफर कोड FX लगा के साइन अप कर लेना। डिस्क्रिप्शन में लिंक सबसे ऊपर मिल जाएगा, कमेंट सेक्शन में भी मैंने पिन कर रखा है लिंक को, तो जाइए वहाँ से डाउनलोड कीजिए एप्लीकेशन को और साइन अप के टाइम पे FX कोड लगा दीजिएगा ताकि आपको बोनस फ्री एंट्रीज मिले और कुछ आपके लिए स्पेशल कोड्स आते रहते हैं जो FX यूज़र होते हैं, तो वो भी आप बेनिफिट उठा सकें। बात करते हैं टीम की, हमारी क्या टीम रहेगी। आ, तो जल्दी से हम ओपन करते हैं इस मैच को और माई टीम्स में जाके क्लासिक फैंटेसी की ग्यारह प्लेयर की टीम देख लेते हैं। सो ये मेरी ग्यारह प्लेयर की टीम रहने वाली है। ओपन करता हूँ। कैप्टन मेरे हैं रसल, वाइस कैप्टन है जॉस बटलर। आप इसका अपोजिट भी कर सकते हैं, दोनों ही सबसे अच्छे ऑप्शन होंगे कप्तानी वाइस कप्तानी के। फिर मैंने टॉम बेंटन, फिल सॉल्ट को भी टीम में लिया है, Joe Clarke, Tristan Stubbs, Ben Duckett को लिया है। एक और बहुत अच्छे ऑप्शन है डेविड मिलर, उनको आप ट्राई कर सकते हैं, थोड़ा सा बैटिंग डाउन आता है बट अच्छे प्लेयर हैं। फिर मैंने ड्वेन प्रिटोरियस को लिया है, पंद्रह से बीस बॉल एक्सपेक्टेड है और टाइम आने पे बैटिंग ये भी कर सकते हैं। टॉम हार्टली, डेविड पेन और जेक बॉल को मैंने लिया है। एक और अच्छे ऑप्शन है एडम जम्पा, ज़्यादा मदद तो उनको इस टूर्नामेंट में नहीं मिल रही है बट ओवरऑल अच्छे पिक होते हैं, सो उनको ले सकते हैं। सो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। कप्तानी वाइस कप्तानी तो मैं दो ही आपको सजेस्ट करूंगा, बहुत से बहुत इनको रिवर्स कर लीजिएगा, बट इनसे ज़्यादा बेटर ऑप्शन मेरे पास है नहीं।
सो अब वीडियो करता हूँ ख़त्म। लाइक शेयर सब्सक्राइब कर देना और टेलीग्राम से ज़रूर जुड़ जाना, क्योंकि टेलीग्राम पे आपको फाइनल टीम का मैं अपडेट दूंगा, लाइनअप दूंगा, टॉस अपडेट जो भी होगी सब कुछ आपको वहाँ पे पता चलेगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक है, कमेंट सेक्शन में लिंक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।